क्या supreme court के एक फैसले से देश के लिबरल गैंग को करारा तमाचा पड़ा है? supreme court ने क्यों कहा हिंदू विवाह नाचने गाने की फंक्शन पार्टी नहीं है? हिंदू विवाह में सात फेरे या सप्तपदी की रस्म पर supreme court ने क्या अहम टिप्पणी की? दोस्तों, देश का लिबरल गैंग, जे एन यू का लिबरल लेफ्ट गैंग, बंगाल की Jadavpur university, Pondicherry university, I I T Mumbai जैसे संस्थानों के वामपंथी मानसिकता वाले छात्र अक्सर सनातन हिंदू संस्कृति को किसी न किसी बहाने बदनाम करते रहते हैं। वो हिंदू विवाह की रस्मों का भी अक्सर मजाक उड़ाते रहते हैं, मीम्स बनाते रहते हैं। यहाँ तक कि कई लोग तो लिबर्टी के नाम पर व्यभिचार का भी समर्थन करने से नहीं चूकते हैं। लेकिन supreme court के एक ताज़ा निर्णय ने ऐसे लिबरल गैंगों के मुंह पर करारा तमाचा मारा है। दोस्तों, supreme court ने हिंदू विवाह को लेकर बड़ा फैसला दिया है। इस वीडियो में बताएंगे कि क्या है supreme court का वो अहम फैसला, कैसे ये फैसला लिबरल गैंग को फटकार लगाने वाला है। आप बस देखते रहिए the karma. दोस्तों, तलाक के एक मामले में supreme court ने अहम फैसला सुनाया है। कोर्ट ने कहा है कि हिंदुओं की शादी बिना सप्तपदी यानी सात फेरों के मान्य नहीं है। सिर्फ मैरिज सर्टिफिकेट होने से विवाह होना नहीं माना जा सकता जब तक कि सात फेरों के प्रमाण न हो। supreme court ने कहा है कि हिंदू विवाह में सप्तपदी यानी अग्नि के समक्ष सात फेरों का होना सबसे महत्वपूर्ण है। supreme court ने कहा है कि हिंदुओं का विवाह एक पवित्र बंधन है, ये सिर्फ खाने पीने और नाचने गाने का समारोह भर नहीं है। supreme court से पहले इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी कहा है कि हिंदुओं की शादी में सप्तपदी अनिवार्य है, बिना सात फेरों के हिंदू विवाह होना नहीं माना जाएगा। लाइव लॉ की रिपोर्ट के मुताबिक supreme court ने फैसला सुनाते हुए hindu marriage act उन्नीस सौ पचपन के आधार पर एक ऐसी ही शादी को रद्द कर दिया जिसमें मैरिज सर्टिफिकेट पर पति पत्नी के हस्ताक्षर तो थे, लेकिन दोनों के बीच विवाह की कोई रस्म नहीं हुई थी। दोस्तों, supreme court ने अपने फैसले में कहा कि हिंदू विवाह को लेकर अगर कोई विवाद होता है तो उसके निपटारे के लिए सात फेरों की प्रक्रिया का सबूत भी होना चाहिए। अगर किसी ने बिना सात फेरों के विवाह किया है तो वो hindu marriage act के सेक्शन सेवन के अनुसार हिंदू विवाह नहीं माना जा सकता। सप्तपदी जैसी वैवाहिक रस्मों और कार्यक्रमों के बिना सिर्फ मैरिज सर्टिफिकेट बनवा लेना न तो शादी का सबूत है और न ही hindu marriage act के तहत वो शादी मान्य है। जस्टिस बीवी नागरत्ना और जस्टिस ऑगस्टीन जॉर्ज मसीह की पीठ ने कहा कि युवा पुरुषों और महिलाओं से आग्रह है कि वे विवाह करने से पहले इस बात को गहराई से जानें कि भारतीय समाज में विवाह कितना पवित्र संस्कार है। विवाह गीत और नृत्य या शराब पीने या खाने का आयोजन नहीं है। ये ऐसा महत्वपूर्ण आयोजन है जो एक पुरुष और एक महिला में संबंध स्थापित करने के लिए मनाया जाता है, जिससे वो पति पत्नी का दर्जा प्राप्त करते हैं।
कोर्ट की ये टिप्पणी तथाकथित लिबरल गैंग के मुंह पर एक तरह से तमाचा है, जो अक्सर हिंदुओं की शादी की रस्मों का मजाक उड़ाते रहते हैं। दोस्तों, इससे पहले बाईस मार्च दो हज़ार चौबीस को इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक महत्वपूर्ण फैसला सुनाते हुए कहा था कि कन्यादान हिंदू विवाह के लिए एक अनिवार्य रस्म नहीं है। हिंदू विवाह अधिनियम उन्नीस सौ पचपन में केवल सात फेरों को हिंदू विवाह के लिए अनिवार्य रस्म माना गया है। कन्यादान का उल्लेख अधिनियम में नहीं है। हिंदू विवाह अधिनियम उन्नीस सौ पचपन के अनुसार सात फेरों को विवाह की एकमात्र अनिवार्य रस्म माना गया है। कन्यादान एक सांस्कृतिक रस्म है जिसमें पिता अपनी बेटी को दूल्हे को सौंपता है। हाई कोर्ट ने कहा है कि कन्यादान एक महत्वपूर्ण रस्म हो सकती है, लेकिन ये विवाह की वैधता के लिए जरूरी नहीं है। दोस्तों, सनातन हिंदू धर्म में विवाह की जो सबसे प्रचलित रीति है उसमें पारिग्रहण और सप्तपदी का होना अनिवार्य माना जाता है। विवाह के दौरान जयमाल, कन्यादान आदि रस्में भी होती हैं, लेकिन इनका होना जरूरी नहीं माना गया है। दोस्तों, अब आपको सप्तपदी की प्रक्रिया के बारे में बताते हैं, जिसे supreme court ने अनिवार्य बताया है। हिंदू विवाह संस्कार के अंतर्गत वर वधू अग्नि को साक्षी मानकर इसके चारों ओर घूमकर पति पत्नी के रूप में एक साथ सुख से जीवन बिताने के लिए प्रण करते हैं और इसी प्रक्रिया में दोनों सात फेरे लेते हैं, जिसे सप्तपदी कहा जाता है। और ये सातों पद या फेरे सात वचन के साथ लिए जाते हैं। हर फेरे का एक वचन होता है जिसमें पति पत्नी जीवन भर साथ निभाने का वादा करते हैं। सात फेरों में दूल्हा व दुल्हन दोनों से सात वचन लिए जाते हैं। ये सात फेरे ही पति पत्नी के रिश्ते को सात जन्मों तक बांधते हैं। दोस्तों, ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। इसे लाइक और SHARE करें, हमारे चैनल को SUBSCRIBE करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद आपका।